सभी अध्यापक साथियों को नमस्कार। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि किस तरह से हम स्टूडेंट्स की attendance को MIS portal पे फिल कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इससे पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। तो चलिए सबसे पहले हम अपने क्रोम ब्राउज़र में यहाँ पे खोलते हैं M I S one school shoe dot com पे और यहाँ पे क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे अपने लॉगिन आईडी और पासवर्ड डालेंगे। तो यहाँ पे देखो थोड़ा टाइम लग और यहाँ पे अब मैंने अपने पासवर्ड और वो डाल के मैंने इसको लॉगिन कर लिया है और लॉगिन करने के बाद इस तरह का इंटरफेस हमारे सामने आ जाएगा। तो यहाँ पे हमें कहाँ जाना है, हम यहाँ पे जाएंगे स्टूडेंट्स मैनेजमेंट पे। स्टूडेंट्स मैनेजमेंट पे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद हमारे पास इतने सारे ऑप्शंस आ जाते हैं। तो यहाँ पे देखो सेक्शन अलोकेशन, सब्जेक्ट अलोकेशन इस तरह के होते हुए सबसे लास्ट में हमें नीचे यहाँ मिलता है students attendance. सबसे पहले हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे क्लिक करने के बाद इस तरह से हमारे पास इंटरफेस ये आएगा और यहाँ पे सबसे ऊपर लिखा हुआ है देखो स्कूल का नाम है, सेशन लिखा हुआ है, फिर स्कूल का नाम है और उसके बाद क्लास सर्च। तो पहले हमें क्लास सर्च करनी पड़ेगी और यहाँ पे हम करते हैं इसको क्लिक करेंगे क्लास पे। तो यहाँ क्लास पे मैं यहाँ क्लिक करती हूँ, क्लास हमें सिलेक्ट करनी पड़ेगी। मान लें मैं यहाँ पे फर्स्ट क्लास ही सिलेक्ट करती हूँ। तो ये फर्स्ट क्लास अब मांग रहा है सेक्शन कि कौन सा सेक्शन है। चलो मैं ए सेक्शन यहाँ पे सिलेक्ट कर ली हूँ और यहाँ पे attendance का टाइम बता रहा है यहाँ पे ये कि भाई फुल टाइम है कब की है, तो फुल टाइम ही लगेगी, बाय डिफ़ॉल्ट यही रहेगा। और यहाँ attendance डेट, यहाँ पे attendance की डेट हमें सेलेक्ट करनी है और attendance डेट मान लिया मैं यही सेलेक्ट कर रही हूँ आज की। और उसके बाद हम यहाँ पे करेंगे प्रोसीड। प्रोसीड के जो आइकन आपको दिख रहा है यहाँ पे हम क्लिक करते हैं। इस तरह से हमारे पास सभी स्टूडेंट्स की यहाँ पे लिस्ट आ जाएगी जो भी हमारे MIS portal पे अपलोड हो चुके हैं, जो रजिस्टर्ड हैं उनकी लिस्ट आएगी। कुछ बच्चे अब की बार ऐसे रह रहे हैं हमारे जो कि MIS portal पे नहीं गए हैं और हमें हमारे पास एडमिशन विड्रॉल में एडमिट हैं तो उन स्टूडेंट्स का नाम यहाँ पे नहीं आएगा, सिर्फ वही स्टूडेंट्स आएंगे जिनका कि MIS portal पे जो रजिस्टर्ड हैं। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले यहाँ पे सीरियल नंबर है, स्टूडेंट नेम है, फिर सेक्शन है, इसके बाद है रोल नंबर, फिर यहाँ पे attendance के सारे ऑप्शन आ जाते हैं, बच्चा प्रेजेंट है, ऑन लीव है या फिर एबसेंट है। अगर प्रेजेंट है तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये बच्चा प्रेजेंट हो जाएगा, और यहाँ पे एबसेंट है तो हम यहाँ करेंगे। बाय डिफ़ॉल्ट सभी बच्चे प्रेजेंट आ रहे हैं, सभी प्रेजेंट आ रहे हैं। इनमें से जो लीव पे है तो लीव पे सेलेक्ट करेंगे। अगर ये बच्चा जैसे कि यहाँ पे है, ये लड़की है यहाँ आ लिया, ये एबसेंट है तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगी। अगर प्रेजेंट, अगला प्रेजेंट है तो अपने आप प्रेजेंट है। इस तरह से हम सब पूरी हाजिरी को कंप्लीट कर लेंगे। और देखो यहाँ पे उसके बाद में फिर आपको यह टिक करना पड़ेगा कि I hereby confirm that the above marks attendance is accurate. यह हमसे हमारी कंफर्मेशन मांगता है कि भाई हमने जो attendance लगाई है वो कंफर्म है, हम ये राइट है या रॉन्ग है। तो इसके बाद फिर यहाँ पे कंफर्म पे हम क्लिक करेंगे और हमारी attendance लग जाएगी। लेकिन मैं यहाँ पे अभी attendance नहीं लगा रही हूँ तो मैं इनको वापस वहीं पे लेके आती हूँ और इसको एज it is में छोड़ देती हूँ। यहाँ पे एक बात याद रखने की है कि बच्चों की attendance अगर एक बार हमने सबमिट कर दी है तो दोबारा से पूरा दिन वो attendance सबमिट नहीं होगी, इसलिए attendance हमें बड़े ध्यान से सबमिट करनी है। पहले हम रीचेक कर लें कि हमने बच्चों की attendance सही भरी है या नहीं भरी है, और इस तरह से हम अपने स्टूडेंट्स की डेली attendance कंप्लीट कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ वीडियो से आपको फ़ायदा होगा, वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और सभी मुझे बताना कि किस किस ने अभी अपने attendance MIS पे लगानी शुरू कर दी है या कौन कौन आगे अभी स्टार्ट करने वाला है, स्टार्ट नहीं की है। साथ ही अगर कोई डिफ़िकल्टी हो तो अवश्य ही मैसेज करके पूछना ताकि मैं अगली वीडियो आपके लिए और बना सकूं जिस बारे में आपको जानना हो। Thank you.